नमस्कार। बच्चों, क्या आपको पता है कि भारत इस वर्ष G20 की अध्यक्षता कर रहा है? और ये हम सभी के लिए बहुत गर्व की बात है। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी बच्चे ये जानने के लिए बहुत इच्छुक होंगे कि G20 क्यों बना, कैसे बना और इसकी क्या भूमिकाएँ हैं। तो चलिए एक चर्चा देखते हैं जिसमें अध्यापिका श्रीमती शीतल और दो छात्र राधिका और आदित्य हिस्सा ले रहे हैं।
नमस्ते मैम, कैसे हो आप?
मैं ठीक हूँ राधा, आप कैसे हो?
मैम, मैं भी ठीक हूँ। आदित्य, कैसे हो तुम?
मैं ठीक हूँ। और कैसी हो मैम आप?
मैं ठीक हूँ आदित्य।
मैम, मैं G20 के बारे में जानना चाहती हूँ। मैंने इसके बारे में टीवी पर सुना और खबरों में भी देखा। क्या आप मुझे G20 के बारे में बता सकती हैं?
जी मैम, मैं भी G20 के बारे में जानना चाहता हूँ रुचि से।
मैं बहुत खुश हूँ कि आप दोनों G20 के बारे में जानना चाहते हैं। पहले आप मुझे ये बताइए कि G20 का अर्थ क्या है?
Ma'am, group of twenty.
बहुत सही आदित्य, इसका मतलब है Group of 20। भारत लोकतंत्र की जन्मभूमि के रूप में जाना जाता है। भारत की लोकतांत्रिक परंपरा बहुत ही पुरानी है। भारत में गणराज्य हमेशा से रहा है। Group of 20 एक ऐसा समूह है या इंटर गवर्नमेंटल या अंतर सरकारीय ऐसा मंच है जहां पे विश्व के देश आकर अपने आर्थिक मुद्दों के बारे में एक दूसरे से चर्चा करते हैं। आर्थिक मुद्दों के साथ-साथ ये राजनीतिक और सामाजिक विषयों के बारे में भी बात करते हैं। राधा, आदित्य, क्या आप जानते हैं कि इन 20 देशों में कौन-कौन से देश शामिल हैं? आदित्य, मैं चाहती हूँ कि आप इस सूची में से पढ़कर बताएं कि G20 में कौन-कौन से देश शामिल हैं।
जी ma'am. Argentina, Australia, Brazil, Canada,
चीन,
France,
Germany, Bharat,
Indonesia, Italy, Japan,
दक्षिण
कोरिया, मेक्सिको।
रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ।
बहुत अच्छे। अब इन 20 देशों में क्या आपको लगता है कि ये सारे देश ही हैं?
जी मैम, ये सारे देशी हैं।
राधा, आपको क्या लगता है ये देश हैं?
मैम, मुझे भी ऐसा ही लगता है।
पर अगर हम इस सूची को ध्यान से देखें तो इसमें 19 देश हैं और एक संघ है, यानी वो संघ का मतलब होता है यूनियन।
इन सभी देशों के अलावा यूरोपियन यूनियन है। यूरोपियन यूनियन जो है वो 27 देशों से मिलकर बना है। इसका मतलब 19 के अलावा 27 देश और हैं। इसीलिए हम इस मंच को काफ़ी रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं। इसके अलावा ये जो 20 देश हैं या 20 यूनिट हैं G20 की, ये सारे छह महाद्वीपों में से कहीं ना कहीं से इस मंच पर शामिल हैं। अफ्रीका में से कौन सा देश है आदित्य?
जी मैम मैम दक्षिण अफ्रीका।
राधा, क्या आप दक्षिण अफ्रीका को मैप पे देख सकती हैं?
यस मैम, ये अफ्रीका के बिल्कुल साउथर्न पार्ट में है।
बहुत अच्छा। अब आप ये भी देखेंगे कि इन सारी कंट्रीज में या इन सारे देशों में डेवलपिंग और डेवलप्ड दोनों तरह की कंट्रीज शामिल हैं।
मैम क्या आप हमें डेवलप और डेवलपिंग कंट्री के बीच का डिफरेंस बता सकते हैं?
राधा, आप भी जानना चाहते हो कि क्या अंतर होता है विकसित और विकासशील देशों में?
हाँ जी मैम। हाँ जी मैम।
विकसित और विकासशील देशों का अंतर हम कई पैमानों पे मापते हैं। विकसित देश वो होते हैं जिन्होंने एक स्तर का औद्योगिकरण यानी इंडस्ट्रियलाइजेशन, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग या एक तरह का स्तर प्राप्त किया हुआ है। ये देश, इनकी आय बहुत ज़्यादा होती है और यहाँ पे जनसंख्या आबादी को काफ़ी हद तक मूलभूत सुविधाएं यानी इंफ्रास्ट्रक्चरल एंड सिविक एम्यूनिटीज प्राप्त होती हैं। यहाँ अगर हम इनको डेवलपिंग कंट्रीज से कंपेयर करें तो डेवलपिंग कंट्रीज में जो है ये प्रोसेस ऑफ गेटिंग डेवलप्ड यानी वो विकास की ओर बढ़ रही है। तो ये अंतर हम विकास और विकसित देशों के बीच में देखते हैं।
मैम क्या आप हमें बता सकते हैं कि G20 क्यों बना?
ये बहुत ही महत्वपूर्ण है जानना कि G20 की स्थापना क्यों की गई। सन 1999 में जब विश्व में आर्थिक संकट आया, जिसे हम फाइनेंशियल क्राइसिस भी कहते हैं, उस समय 20 देशों ने मिलकर, जो विकसित और विकासशील देश थे, इन्होंने मिलकर एक अंतर्राष्ट्रीय मंच स्थापित किया। इस मंच पर आकर इन्होंने वित्तीय संकटों के बारे में बात की। शुरुआत में इस मंच पर हर कंट्री के या हर देश के फाइनेंस मिनिस्टर्स यानी वित्त मंत्री और सेंट्रल बैंक्स के गवर्नर शामिल थे। जब 2008 में दोबारा विश्व वित्तीय संकट से गुजरा या दोबारा ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ, उस समय इसका अपग्रेडेशन हुआ, यानी इसे देश के प्रमुख स्तर तक पहुंचाया गया और यहाँ पे देश के प्रमुख जैसे प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर आकर इस मंच पर अपने विचार व्यक्त करने लगे। तब से इसे G20 को एक ऐसा मंच माना जाता है जो पूरे वर्ल्ड की या पूरे विश्व की विकसित और विकासशील देशों की समस्याओं का आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक हल ढूंढता है, उनके बारे में बात करता है, एक दूसरे से सीखता है और उनके विषयों के बारे में चर्चा करते हैं।
मैम G20 का एक लोगो है, क्या आप हमें उसके लोगो के बारे में बताएंगी?
लोगों को हम हिंदी में प्रतीक चिन्ह भी कहते हैं और मैं आपको G20 के लोगों के बारे में बताती हूँ।
अगर आप ध्यान से लोगों को देखेंगे तो इसमें G20 लिखा हुआ है। जी इंग्लिश में अल्फ़ाबेट है और ट्वेंटी अलग से लिखा है। ट्वेंटी का टू न्यूमेरिक है और ज़ीरो की जगह इसमें पृथ्वी को दिखाया है। अब आप देखेंगे तो पृथ्वी किसमें रखी है? कमल में रखी है और इसके नीचे भारत हिंदी में लिखा है। वर्ष 2023 इसलिए लिखा है क्योंकि इस वर्ष में भारत ने G20 की प्रेसिडेंसी ली है। इसी के ठीक नीचे आप देखेंगे कि लिखा है वसुधैव कुटुंबकम। वसुधैव कुटुंबकम जो है भारत की प्राचीन फिलॉसफी या पारंपरिक मूल्यों को दर्शाता है और इसके ठीक नीचे G20 का लोगो या मोटो है, वो है one earth one family and one future. अगर हम इसे हिंदी में ट्रांसलेट करें तो इसका अर्थ होगा एक धरा, एक परिवार और एक भविष्य। इसमें एक जानने की बात और है राधा और आदित्य कि आप इसकी कलर स्कीम देखिए। G20 जो है वो केसरिया और हरे रंग में है, जो भारत के झंडे से लिया है, तिरंगे में जो तीन कलर हैं उसमें से, और पृथ्वी को नीले रंग में दिखाया है, कमल में दिखाया है। जिस तरह कमल को कहा जाता है कि वो कठिनाइयों में उगता है, इसी तरह धरा जितनी भी कठिनाइयों को फेस कर रही है या कितनी भी कठिनाइयां या चुनौतियों को झेल रही है, वो कमल की तरह खिलेगी और आगे बढ़ेगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि G20 का रोल क्या होता है। किसी भी मंच की स्थापना इसलिए की जाती है कि वो किन्हीं भी इकाइयों, व्यक्ति या देशों को एक ऐसा अवसर दे जहां पर वे आकर अपने बारे में बात कर सकें। अब हम अगर रोल की बात करें तो G20 की क्या भूमिका है, क्या रोल है? G20 एक ऐसा मंच है जहां पर विश्व के सारे देश मिलकर अपनी कठिनाइयों और चुनौतियों के बारे में बात करते हैं। जैसा आप जानते हैं कि पिछले दस वर्ष में बहुत सी चीज़ें ऐसी हुई हैं जिसने पूरे विश्व के देशों को बहुत से संकटों में भी डाला है और बहुत बार उबारा भी है। कोविड नाइन्टीन पैंडमिक एक ऐसा ही उदाहरण है। ये फोरम या ये मंच ऐसे मंच होते हैं जहां पर विश्व के विभिन्न देश आकर अपने बारे में बातें करते हैं, चर्चा करते हैं और एक दूसरे से सीखते हैं। जैसे अगर हम कोविड वैक्सीन की बात करें तो कोविड वैक्सीन किसी एक कंट्री ने नहीं बल्कि सभी ने साझेदारी से डेवलप किया। यही रोल है इस मंच का भी, जहां पे जो विश्व है किसी भी तरह के संकट से उबरने के लिए, चाहे क्लाइमेट चेंज हो, आपने क्लाइमेट चेंज के बारे में सुना होगा, जैसे जलवायु परिवर्तन है, ग्लोबल वार्मिंग है, पॉल्यूशन है, स्मार्ट सिटी है, किसी भी तरह की मुश्किलों या किसी भी तरह की कठिनाइयों के बारे में ये मंच हमें मौका देता है कि हम आकर उनके समस्याओं के हल को ढूंढें।
मैम, स्कूल के बच्चों के लिए कौन सी एक्टिविटीज़ और प्रोग्राम्स हैं?
राधा, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया क्योंकि आप स्कूल के बच्चे हैं कि आप लोगों के लिए क्या एक्टिविटीज़ और प्रोग्राम्स हैं। पर इससे पहले मैं आपको बताती हूँ कि G20 के अंदर क्या प्रोग्राम होंगे। G20 में एक वर्ष में भारत में कम से कम 200 मीटिंग्स ऑर्गेनाइज की जाएंगी जो पूरे 50 शहरों में होंगी। और इन मीटिंग्स का मुद्दा क्या होगा?
इसमें 32 ऐसे थीम एरियाज आइडेंटिफाई किए हैं या 32 थीम एरियाज, 32 विषय या 32 विषय आइडेंटिफाई किए हैं जिनके ऊपर ये मीटिंग्स ऑर्गेनाइज की जाएंगी। इसका मतलब भारत की 50 शहरों में कुछ ना कुछ G20 से रिलेटेड जरूर होगा। जहां तक बात करें स्कूल के छात्राओं और छात्रों के लिए क्या गतिविधियां हैं, आप लोगों के लिए बहुत से एकेडमिक प्रोग्राम्स और एक्टिविटीज़ हैं, जैसे क्विज कंपटीशन है, आपके साइंस एग्जीबिशंस हैं और बहुत सी ऐसी स्टोरी टेलिंग, डिबेट कॉम्पिटिशन्स हैं जो आप एज ए स्टूडेंट या एज ए छात्र उनमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। स्कूल के बच्चों के लिए बहुत सारी एक्टिविटीज़ और प्रोग्राम्स हैं जिनके बारे में जानकारी ज़्यादा मिल सकती है NCERT की वेबसाइट से, CIT की वेबसाइट से और G20 की वेबसाइट पर। क्या आप दोनों इसमें भाग लेंगे?
जी मैम, मैं निश्चित रूप से भाग लूँगा।
बहुत अच्छा,
और मैम आज ही मैं जाके भाग लूँगी।
बहुत बढ़िया।
मैम इसमें कौन से इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन इसमें शामिल है?
इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के अलावा इसमें कुछ कंट्रीज को अतिथि देश भी कहा जाता है या गेस्ट कंट्रीज कहा जाता है। ये गेस्ट कंट्रीज कौन सी होती हैं? आदित्य, आप हमें इस सूची में से पढ़कर सुनाएं।
जी मैम। बांग्लादेश,
मिस्र,
Mauritius, Netherland, Nigeria,
Oman,
Singapore, Spain.
संयुक्त अरब अमीरात।
ये अतिथि देश वो देश होते हैं जो इस मंच में फॉर्मल सदस्य तो नहीं होते हैं, बट ये इस सदस्यों के साथ बैठकर बहुत से आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक मुद्दों पर चर्चा करते हैं। अगर हम बात करें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस की या अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं की, तो इनकी एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ये संस्थाएं देश तो नहीं होते, बट ये इन सभी देशों के साथ मिलजुल कर काम करते हैं। कुछ संस्थाओं के नाम जो इसमें सम्मिलित हैं या इसमें पार्टिसिपेट करती हैं वो हैं यूएनओ यानी संयुक्त राष्ट्र, International Monetary Fund, World Bank, Financial Stability Board, OECD। इसके अलावा मैं आपको कुछ और मुख्य बातें बताती हूँ जो G20 के संदर्भ में बहुत ज़रूरी हैं जानने। पहला ये है कि भारत ने पिछले वर्ष 75वां वर्ष आज़ादी का मनाया है। अब से शुरू हो रहा है अमृत काल। अगले 25 वर्षों को हम इस रूप में मनाते हैं कि ये 25 वर्ष हम भारत की समृद्धि के लिए इस्तेमाल करेंगे, या भारत को इन अगले 25 वर्षों में, जब तक हम आज़ादी के 100 वर्ष मनाते हैं, जब तक हम इन 25 वर्षों में समृद्धि की ओर जाएंगे, विकास की ओर जाएंगे। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी जी ने कॉप 26 में लाइफ का नारा दिया था। लाइफ का मतलब है लाइफस्टाइल फॉर सस्टेनेबल एनवायरनमेंट।
अब इसका मतलब क्या होता है? आप दोनों ने सस्टेनेबिलिटी के बारे में सुना होगा। सस्टेनेबिलिटी का मतलब है कि हम अपने संसाधनों को किस तरह सुरक्षित या संरक्षित कर पाएं। जब हम जलवायु परिवर्तन की बात करते हैं, क्लाइमेट चेंज के बारे में बात करते हैं, तो यदा कदा हम इस बारे में बात करते हैं कि हमने अपने संसाधनों का इस्तेमाल सही नहीं किया है। प्रधानमंत्री जी ने इसके बारे में कहा कि हमें सस्टेनेबल लाइफस्टाइल को डेवलप करना है। इसके अलावा ये एक वर्ष भारत को वो महत्वपूर्ण समय देता है जहां पे भारत एक प्रतिनिधि का या एक लीडर का रोल निभा सकता है। जैसा कि आप जानते हैं कि सारे के सारे देश या तकरीबन 80% देश जो G20 के सदस्य हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज हैं या विकासशील देश हैं। इन सभी में भारत की भूमिका बहुत अहम है। भारत इन सभी का नेतृत्व कर सकता है और पूरे विश्व को ये दिखा सकता है कि किस तरह हम कोलैबोरेट और कोऑपरेट करके यानी सहयोग के द्वारा चलकर विकास की ओर अग्रसर हो सकते हैं। तो अब आप दोनों मुझे बताएं कि G20 के बारे में जानकर आपको कैसा लगा? राधा?
मैम, मुझे G20 के बारे में जानकर बहुत अच्छा लगा।
मैम, मुझे भी बहुत अच्छा लगा।
मैं बहुत खुश हूँ कि आपको G20 के बारे में जानकर अच्छा लगा।
बच्चों, G20 पर बातचीत कैसी रही? क्या आपने भी G20 के बारे में जाना? यहाँ आपके लिए कुछ प्रश्न दिए गए हैं जिनका हल आप उसी चर्चा के आधार पर करें जो आपने अभी देखी है। G20 क्यों बनाया गया? अब G20 के अध्यक्ष कौन हैं? G20 का प्रतीक चिन्ह क्या संदेश देता है? G20 देशों में से किसी एक में अपने जैसे किसी अन्य विद्यार्थी को एक पत्र लिखें जिसमें हमारे देश, आपके कस्बे, गांव, शहर के बारे में और यहाँ के लोग, त्योहार आदि के बारे में वर्णन हो।